जय हिंद। ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोग चाहे किसी भी क्लास में हो, चाहे फाइव में हो, चाहे यहाँ पर सिक्स में क्लास हो, चाहे यहाँ पर सेवेंथ में हो, चाहे एट में हो, चाहे यहाँ पर नाइन्थ में हो या इलेवेंथ या टेंथ या ट्वेल्थ, किसी भी क्लास में हो, तो आज के इस वीडियो में आप लोगों को यहाँ पर दीपावली पर निबंध बताऊंगा कि कैसे लिखना है, कितना बड़ा लिखना है। जैसे आप लोग यहाँ पर नाइन्थ से नीचे क्लास में हो तो कैसे लिखना, नाइन्थ से ऊपर क्लास में हो तो कैसे लिखना, सारी चीज़ें बताऊँगा। तो वीडियो को पूरा देखना, छोटा सा वीडियो होगा लेकिन अच्छे से वॉच करना। दीपावली भी आने वाली है तो कमेंट जरूर कर देना यस या नो फिर, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। ध्यान से वीडियो को देखना, बाकी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना, क्योंकि ये आपके जो बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर देखिए दीपावली हेडिंग डालना है और बोर्ड एग्जाम में जैसे आपके जो बोर्ड एग्जाम में लिख रहे हो तो वहाँ पर आपको काले अथवा नीले पेन का ही यूज करना है, ये आपको ध्यान रखना है। देखिए यहाँ पर पहली हेडिंग यहाँ पर आपको डालना है काले पेन से प्रस्तावना। अब प्रस्तावना में कैसे लिखना है जैसे जैसे बताऊंगा और ऐसे याद भी कर लेना है, बहुत सिंपल सा होता है। वीडियो को पूरा देखोगे अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। और ये भी बताऊंगा वीडियो के आखिरी में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट निबंध होते हैं। देखिए प्रस्तावना हेडिंग डालना है, इसमें कैसे लिखना है। देखिए दीपावली हिंदुओं के प्रमुख त्योहारों में से है। क्या है? जो दीपावली है हिंदुओं के, जो हम लोग हैं, इसमें प्रमुख त्योहारों में से एक है। इसे दीपों का त्यौहार भी कहा जाता है। दीपावली को हम क्या कहते हैं? दीपों का त्यौहार भी कहा जाता है या फिर पटाखों का भी त्यौहार कहा जाता है। यह त्यौहार पूरे भारत में बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। जो यह त्यौहार है ये क्या है? भारत, पूरे भारत में, पूरे इंडिया में, पूरे हमारे भारत में क्या है, बहुत अच्छी तरीके से धूमधाम से मनाया जाता है। ऐसे आपको प्रस्तावना में लिखना, बहुत सिंपल सा मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ऐसे ही आपको लिखना है। उसके बाद में दूसरी हेडिंग कौन सी डालना है काले पेन से, दीपावली कब मनाई जाती है। जो दीपावली है ये कब मनाई जाती है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है। कई कई बार आप लोगों से पूछ लिया जाता है कि दीपावली कब मनाया जाता है। तो देखिए इसी प्रकार से लिखना है, यह त्यौहार कार्तिक माह की अमावस्या के दिन मनाया जाता है। जो यह त्यौहार है ये कब मनाया जाता है? यह कार्तिक माह की, जो कार्तिक माह है कि यहाँ पर अमावस्या के दिन मनाया जाता है। और अमावस्या की अंधेरी रात दीपों से जगमा, यहाँ पर जगमगा जाती है। जो क्या हो जाती है? अमावस्या की अंधेरी रात दीपों से जगमगा जाती है। और कमेंट करना कि आपके वहाँ दीपावली किस तारीख को मनाई जाएगी। क्या है यह त्यौहार जो कार्तिक माह की अमावस्या के दिन मनाया जाता है, अमावस्या की अंधेरी रात दीपों से जगमगा जाती है। ऐसे आपको दीपावली कब मनाई जाती है ऐसे लिखना है। उसके बाद में अब आता है बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट, क्या है, दीपावली क्यों मनाई जाती है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
तो देखिए दीपावली क्यों मनाई जाती है, इसके संबंध में कई कहानियां हैं। जो दीपावली है क्यों मनाई जाती है, इसमें बहुत सारी कहानियां हैं, संबंध में कई सारी कहानियां हैं, जैसे जिनमें प्रमुख है यहाँ पर पहली है कावाली। जब भगवान राम चौदह वर्ष के वनवास के बाद अयोध्या लौटे थे, इसी खुशी में अयोध्या वासियों ने दिए जलाकर उनका स्वागत किया था। दिए और पटाखों क्या है, दिए जलाकर और पटाखों को यहाँ पर जलाकर अयोध्या वासियों ने भगवान राम का स्वागत किया था। जब चौदह वर्ष यहाँ पर यहाँ पर वनवास गए थे भगवान राम, और यहाँ पर देखिए जब माँ सीता का हरण हो गया था, उसके बाद में यहाँ पर रावण का वध हुआ, उसके बाद में जब वहाँ से लौटे चौदह वर्ष बाद, तो क्या है बाद यहाँ पर लौटे, इसी खुशी में अयोध्यावासी, जो यहाँ पर अयोध्यावासी लोग रहते थे, ये इन्हें क्या किया, दिए जलाकर और पटाखों से स्वागत किया था, इनका स्वागत किया था। ऐसे आपको लिखना है दीपावली क्यों मनाई जाती इसमें। उसके बाद में इसी में दूसरा खावाला है और है जब भगवान श्री कृष्ण जी ने यहाँ पर नरकासुर राक्षस का वध भी इसी दिन किया था। क्या किया था, जब भगवान श्री कृष्ण जी ने यहाँ पर नरकासुर राक्षस का वध भी इसी दिन किया था। ये दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको याद कर लेना, कई कई बार पूछ लिया जाता है, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में आती है यहाँ पर अगली हेडिंग कौन सी, और ये भी बताऊंगा कि कितना बड़ा लिखना है, तो वीडियो को अच्छे से वॉच करना, थोड़ा सा छोटा सा वीडियो होगा। अगला यहाँ पर दीपावली कैसे मनाई जाती है, जो दीपावली होती है ये कैसे मनाई जाती है। उससे पहले जैसे जो आप लोग class 9th में या टेंथ या ट्वेल्थ या इलेवेंथ में हो, तो ध्यान रखना, देखिए जो निबंध लिखा जाता है इसके तीन पार्ट होते हैं। कौन कौन से होते हैं, पहली होती है यहाँ पर प्रस्तावना, ध्यान से वीडियो को देखना। दूसरी होती है यहाँ पर मध्य भाग, क्या होता है मध्य भाग, और तीसरी होती है यहाँ पर उपसंहार या फिर निष्कर्ष, कुछ भी यहाँ पर आप लोग लिख सकते हैं, उपसंहार या फिर निष्कर्ष। अब प्रस्तावना मैंने बता दिया कि जो यहाँ पर फर्स्ट जो हेडिंग पड़ेगी ये प्रस्तावना की पड़ती है, ये ध्यान रखना है। दूसरी में जैसे यहाँ पर ये दीपावली पर निबंध लिख रहे हैं, तो दूसरी में यहाँ पर दीपावली कैसे मनाई जाती है और दीपावली कब मनाई जाती है, ये सारी चीज़ें, और क्यों मनाई जाती है, ये सभी कारण निवारण, ये सारी चीज़ें मध्य भाग में लिखा जाता है, ये ध्यान रखना है निबंध के। उसके बाद में आता है यहाँ पर उपसंहार। उपसंहार होता है यहाँ पर निबंध का आखिरी, इसमें आपको निष्कर्ष बताना होता है कि हमारा निष्कर्ष क्या है, इसके बारे में क्या सोचते हैं, आपके मत क्या है, ये सारी चीज़ें उपसंहार में लिखी जाती हैं। यही इंपॉर्टेंट होती है, यही तीन चीज़ें समझ लिए, समझ लो कि बहुत ही अच्छी तरीके से निबंध लिख पाओगे। कोई भी निबंध हो ऐसे ही आपको लिखना है, तीन चीज़ें ही सबसे ज़्यादा मेन होती, प्रस्तावना, मध्यभाग और उपसंहार। अब चलते हैं यहाँ पर दीपावली कैसे मनाई जाती, काले पेन से हेडिंग डालना है, चाहे किसी भी क्लास में हो।
तो देखिए दीपावली जो त्यौहार है आने के कुछ दिन पहले से ही घरों की यहाँ पर अच्छी तरह से साफ सफाई की जाती है। दीपावली त्यौहार आने से पहले कुछ दिन पहले से ही क्या घरों की अच्छी तरीके से साफ सफाई की जाती है। दीप और पटाखे, यहाँ पर पटाखा खरीदे जाते हैं या फिर पटाखे खरीदे खरीदे जाते हैं। उसके बाद में यहाँ पर दीपावली के दिन या फिर दिवाली के दिन अनेकों दीप जलाकर पूरे घर में चारों तरफ रखा जाता है और लक्ष्मी जी को क्या है मिठाई चढ़ाकर पूजा किया जाता है, पटाखा छोड़े जाते हैं और यहाँ पर एक दूसरे को बधाइयाँ दी जाती है। ऐसे आपको लिखना है दीपावली कैसे मनाई जाती है, इस प्रकार से इस हेडिंग में लिखना है। ठीक है, जैसे बताया बहुत सिंपल सा, ऐसे ही लिखोगे तो पूरे नंबर मिलेंगे, एक भी नंबर नहीं कटेगा। ऐसे बोर्ड एग्जाम में लिखना है, किसी भी क्लास में ऐसे लिखना है। जैसे जो आप लोग यहाँ पर क्लास आठ में हो, सात में हो, पाँच में हो, तो क्या करना है, ये 120 वर्ड में होगा तो आपको कम से कम शब्द सीमा यहाँ पर 80 लिखना है, 80 या फिर 50 लिखना है, उससे ज़्यादा नहीं लिखना है। क्योंकि जो नाइन्थ या टेंथ या ट्वेल्थ वाले होते हैं उनको आपको 150 वर्ड ही लिखना है, जितना बड़ा मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। बाकी जो इससे कम क्लास में हो तो कम लिखना है। ठीक है, उसके बाद में आती है यहाँ पर उपसंहार। उपसंहार मैंने बताया कि ये यहाँ पर निबंध का आखिरी होता है, तो इसमें कैसे लिखना, दीपावली का जो त्यौहार है सभी के जीवन में क्या खुशी प्रदान करता है। यह त्यौहार अंधेरे और पर रोशनी का प्रतीक माना जाता है या फिर है, इस प्रकार से लिखना है। और जैसे कुछ गलत हो जाए तो उसको एक बार काटना है, उसको हाईलाइट नहीं करना है, ध्यान रखना। बहुत सिंपल सा है, मैंने बताया कि आपको यही इसी प्रकार से लिखना है किसी भी क्लास में हो। पहले प्रस्तावना हेडिंग डालना काले पेन से। दीपावली हिंदुओं के प्रमुख त्योहारों में से एक है, इसे दीपों का त्यौहार भी कहा जाता है। यह त्यौहार पूरे भारत में धूमधाम से मनाया जाता है। दीपावली कब मनाई जाती है ये आपको मध्य भाग में लिखना, दीपावली क्यों मनाई जाती है। उसके बाद में यहाँ पर अगली हेडिंग यहाँ पर कौन सी पड़ेगी, दीपावली कैसे मनाई जाती है। और आखिरी में आता है यहाँ पर उपसंहार। ये आखिरी होता है कि दीपावली जो है त्यौहार सभी के जीवन में खुशी प्रदान करता है। यह त्यौहार अंधेरे पर रोशनी का प्रतीक माना जाता है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अच्छी तरीके से इसको याद भी कर लेना। बहुत ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट वीडियो था, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। बाकी चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।